24 अप्रेल को सुक्रगरह के अस्थ होने के कारण हिंदू धरम में सभी मांगलिक कारियों पर रोग लग गई थी जीवन सुखी होका। सुक्रगरह के उदृ को लेकर हमने हरदवार के परसिद जोतिस आचार ये पंडिस 37 से बाचीत की। कि ये कुछ ने सुख्रगरह के उद्यको लेकर क्या कुछ कहा है सुनियें। पंज़ाभी लोग कहते हैं पंज़ाभी क कहते सुना है। तारा डूब गया तारा डूब गया तो तारा डूबने में सभी सुभकारिये कारियों पर परतिबंद लग जाता है सुक्र ग्रहे का अस्त होना पांच बज़कर 69 मिनट पर प्रारम हुआ है जो की सुक्र ग्रहे पूर दिसा में अस्त हुए है 24 अपरेल का जो इंगलिस केलेंडर के नुसार तारिक पड़ती है उस दिन अस्त हुआ था तो इसका आगे चल करके पूर्ण अवधी बैठती है 74 दिन बैठते हैं जैसा कि आगे साथ जोलाई को सुक्र उदे हो जाएगा तो इस अवधी में 74 दिन की अवधी में सुक्र ग्रहे जब अस्त थे तो जितने भी सभी रासियां थी उन पर सुक्र ग्रहे से सम्मंधित लाब बिलकुल नहीं हुआ साथ जोलाई को सुक्र ग्रहे उदे हो रहे हैं तो सभी रासियों पर केवल धनू रासि वो छोड़ करके धनू रासि पर कम लाब की संभावना बनी रहेगी इसके अतिरिक्त जो 11 रास्य हैं इने पर सुक्र रहेगा बहुत ही अच्छा प्रफा पढ़ेगा और जो भी व्यक्ति हैं सभी रास्यों पर तो उनके अलग-अलग उनकी मनों काम नहीं हैं कोई व्यक्ति गाड़ी खरीदेगा फोर वीदर और टू वीदर इसके तिरिक जो घर में ऐसा आराम की चीजे हैं घर के परदे गदे और जिससे हमें लाब मिलता है आराम की चीजे कोई डबल बैड़ भी ले सकता है जो भी सुक्र से जम्मंधित चीजे हैं वो सब खरीदनी परदेंगे इसके अलावा जो धर्म कर्म के कारिये हैं वासंसकार परदेंगे घर के मुरस्रू हो जाएंगे बड़े-बड़े नुष्ठान वो रुदरावी सेग और कोई भी बड़ा कोई नुष्ठान करना चाहते हैं या कोई हम बंडारा करना चाहते हैं और एक अपना परकार के लिए कोई भी मंदिर में किसी परकार का भी बड़ाय उजन करना चाहते हैं तो वह सुक्र उद्य होने पर इसका अनुकुल परभाव पड़ेगा